मुझसे कोट में उलजने से बेतर यही होगा गोविंद कि मौामले को बाहर ही रफा दफा कर देते हैं तुम तो जानते ही हो कि इंदर जीत चड़ा कभी शिकस्त नहीं खा था चड़ा तुने कभी बच्चों को बिजली की तार से पतंग उतारते हैं क्या कुछ तारे ऐसी होती हैं जिसमें से उलजी हुई पतंग बच्चे भी उतार लाते हैं यह और बात है दामिनी के केस को छेड़ कर जो तार तुने चू लिया है बिजली का वो जटका लगेगा के तु जटक न भुल जाएगा रसी जल गई पर बल नहीं गया गुपता चार लाक देने को तैयार है एक छोकरी की इज़त के लिए ये रकम बहुत है बहुत तरकी कर ली चड़ा कानून की दलाली से इज़त की निलामी तक आ गए इस पेशे को भड़वाकिरी कहते हैं जला मत नहीं तो ये केस यहीं रफादफा कर दूगा ना तारीख ना सुनवाई सीधा इंसाफ वो भी तावर तो चड़ा समझाओ इससे समझाओ ऐसे खेलाने बाजार में बहुत बिकते हैं मगर इसे खेलने के लिए जो जिगर चाहिए ना वो दुनिया के किसी बाजार में नहीं बिकता मर्द उसे लेकर पैदा होता है और जब ये धाई किलो का हाथ किसी पर पड़ता है ना तो आदमी उटता नहीं उट जाता है इस सब का जवाब कल अदालत में दूँगा और हाँ अगर अदालत में तुने कोई बतमीजी की तो वहीं मारूंगा जज ओडर ओडर करता रहेगा और तू पिटता रहेगा जबेस अवाब करता रहेगा झालत में येगा झालत में हाँ झाल झाल